तो हम बात कर रहे हैं D9 चार्ट में। D9 चार्ट में अगर प्रथम भाव में आपके मंगल और चंद्रमा की युति हो तो ये युति के आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिल सकते हैं। देखिए, मंगल और चंद्रमा जब भी D9 चार्ट में यानी नवांश चार्ट में लगन में ही स्थित हों तो ये युति दिखाती है कि कोई जातक अपने सेकेंड हाफ ऑफ लाइफ में ज़्यादा मजबूत होगा, शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी। साथ ही उसके अंदर क्षमताएं बहुत ज़्यादा होंगी, चाहे वो शारीरिक क्षमता की बात करें चाहे मानसिक क्षमता की। फिर मंगल और चंद्रमा की युति है तो जातक बहुत ही इच्छा शक्ति रखेगा अपने अंदर, यानी इच्छा शक्ति बहुत ही मजबूत होगी उसकी। किसी भी प्रकार की परिस्थिति में वो हार नहीं मानेगा। उसका मन भी उतना ही मजबूत होगा या मजबूती के साथ आगे बढ़ेगा जितना उसका शरीर बढ़ेगा। अब यहाँ जरूरी ये है कि जो आपका लगन है, जो लगन में जो राशि है वो इन दोनों के लिए एक मित्र राशि हो तो ज़्यादा अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। हालांकि मंगल और चंद्रमा की युति D9 चार्ट के लगन में है तो बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड व्यक्ति को या बहुत ही जल्दबाज व्यक्ति को भी दिखाती है। साथ ही यहाँ पे ज़्यादातर ऐसा जातक क्रिएटिविटी और अपनी क्षमताओं का बेहतर से बेहतर इस्तेमाल करेगा। मंगल और चंद्रमा आप ये ज़रूर देख लीजिए कि D9 चार्ट में कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं। उन भावों से रिलेटेड जो रिश्ते हैं उनमें आप ज़्यादा अपेक्षा मत रखिए। अगर आप ज़्यादा अपेक्षा रखते हैं तो आपको नुकसान हो सकता है, मानसिक रूप से तनाव का या बेचैनी का सामना करना पड़ सकता है। मंगल और चंद्रमा किसी के भी D9 चार्ट में लगन में है तो ऐसा जातक दूसरों के लिए हमेशा मददगार साबित होगा। दूसरों की मदद हर संभव परिस्थिति में वो करना चाहेगा, भले ही वो खुद के लिए कैसा भी हो। साथ ही मंगल और चंद्रमा साथ हैं तो ऐसा जातक लीडरशिप में हो सकता है, उसमें लीडरशिप का गुण काफ़ी अच्छा हो सकता है। वो एक बहुत ही रेस्पेक्ट वाला इंसान होगा, काफ़ी रेस्पेक्ट उसकी होगी सोसाइटी में भी और उसके घर परिवार में भी। साथ ही ऐसा जातक विलक्षण प्रतिभावान होगा, वो अपने खुद के बल पे, अपनी खुद की क्षमताओं के बल पे जीवन में कुछ भी हासिल कर सकता है जो वो चाहता है। लेकिन एक यहाँ समस्या सबसे बड़ी ये आती है कि आप बहुत ज़्यादा जल्दबाजी दिखाते हैं या बहुत ज़्यादा सनकीपन आप में हो सकता है, इस वजह से काफ़ी बार आप नुकसान उठाते हैं। चंद्रमा और मंगल का ये लगन में युति है तो जातक अक्सर रिश्तों में विवाद का सामना करता है। जातक अपनी माता से बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर रहा होता है, साथ ही साथ उसका जो संबंध है अपने फैमिली और बच्चों से वो बहुत ही स्ट्रांग होता है। जब भी मंगल और चंद्रमा साथ हों तो जातक को बहुत कुछ अचीव करने की इच्छाएं रहती हैं, उसकी एक अंतर्दृष्टि ऐसी होती है जहां पर वो सब कुछ अचीव कर लेना चाहता है।
मिनटों में। तो ऐसा जातक कुछ हद तक काफ़ी ज़्यादा ऑब्सेस्ड रहेगा किसी काम के लिए, मानसिक रूप से काफ़ी तीव्र रहेगा, परेशान रहेगा। तो ऐसे में आपका जो कंसंट्रेशन है वो कभी-कभी भंग हो सकता है और आपका जो लगन चार्ट है उसकी स्थिति भले ही कैसे भी हो लगन की स्थिति, but second half of life में ये परिवर्तन, ये इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। जब भी हम मंगल और चंद्रमा की युति की बात करते हैं तो ऐसे में मंगल चंद्रमा को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं और एक तरीके से मंगल अपना बहुत स्ट्रॉन्ग प्रभाव चंद्रमा पर दिखाते हैं। ऐसा जातक बहुत कुछ अपने बल पे अचीव करने वाला होता है और उसके अपने भाइयों के साथ अक्सर मतभेद हो सकते हैं, उसके अपने अक्सर पिता के साथ भी और फैमिली के जो बुजुर्ग सदस्य हैं उनके साथ मतभेद हो सकते हैं। बट जातक बहुत ज़्यादा क्षमतावान होगा, वो खुद पर जितना ज़्यादा बिलीव करे, खुद पर, खुद की क्षमताओं पर जितना ज़्यादा बिलीव करे, उतना ही उसको सफलता हासिल होगी। तो हम ये मान सकते हैं D9 chart में अगर ये युति किसी के लगन में है तो वो जातक इमोशनल भी बहुत ज़्यादा होगा। अगर उसकी अपेक्षाएं पूरी नहीं होती हैं, जिस प्रकार से वो सोच रहा है, जिस प्रकार से कोई रिजल्ट प्राप्त करने के बारे में वो चाह रहा है, वैसा अगर नहीं होता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान भी हो जाएगा, मानसिक रूप से काफ़ी अस्थिर हो जाएगा। ऐसे जातक के लिए कुछ भी करना असंभव नहीं है, बस जातक को एक टारगेट पे फोकस करना ज़रूरी है। जब भी आप किसी काम को करते हैं, एक जगह फोकस रहेंगे तो आप जल्दी सफलता हासिल करेंगे। अगर आप कंसंट्रेट नहीं रहेंगे तो आपको सफलता प्राप्त करने में उतना ही ज़्यादा समय लगेगा। तो ये युति कुछ इस प्रकार के रिजल्ट देती है जब भी मंगल और चंद्रमा फोर्थ हाउस में हो। अब आप ये ज़रूर देख लें कि मंगल और चंद्रमा का संबंध क्या आपके छठे भाव या फिर आठवें या फिर बारहवें भाव से है। अगर इन भावों से संबंध है तो आप अपनी क्षमताओं को खोएंगे। आप बार-बार कॉन्फिडेंस में आने के बाद अंतिम रिजल्ट तक जब किसी भी कार्य में पहुंचेंगे, वहां पर अपना कॉन्फिडेंस लूज करेंगे, वहां पर आप अपना धन संपत्ति का या अन्य कोई नुकसान कर सकते हैं। मानसिक रूप से जो शांति आप प्राप्त करेंगे उसकी कमी हमेशा महसूस होगी आपको आपके जीवन में। साथ ही साथ मैरिड लाइफ का जो रिश्ता है उसको बहुत ही स्ट्रांगली निभाने की चाहत आप में रहेगी। तो ये युति लगन में कुछ इस प्रकार के रिजल्ट दे सकती है।